जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम इंडिया सिनेमा के अंदर काफ़ी भारी भारी बजट की movie देख चुके हैं, जिनका बजट 500 से 600 करोड़ का होता है और जो बॉक्स ऑफ़िस पर फाड़ के रख देता है कमाने के मामले में। तो साउथ और बॉलीवुड भी ऐसी ऐसी फ़िल्में लेकर आ रहा है जिनका बजट 500 से हज़ार करोड़ के बीच में होने वाला है। और ये movie आने वाले टाइम पर बाहुबली जैसी movie का भी रिकॉर्ड तोड़ देने वाली है। तो चलिए देखते हैं इस लिस्ट में कौन कौन सी ऐसी फ़िल्में होने वाली है। तो हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर है कंगुआ और कंगुआ सूर्य सर की आने वाली एक एक्शन film है, जिसे डायरेक्ट कर रहे हैं शिवा सर। और शिवा सर का ये कहना है कि ये film काफ़ी खतरनाक लेवल की film होने वाली है, जिसके अंदर सूर्य सर काफ़ी खतरनाक लुक में नज़र आने वाले हैं और इस film के अंदर साथ में दिशा पटानी भी हमें देखने को मिलने वाली है और इस film की स्टोरी सोलह की होने वाली है। और मैं आपको बता दूँ कि ये film सूर्य सर और शिवा सर की पहली पैन इंडियन film होने वाली है, जिसे दो भागों में बनाया जा रहा है। और कहा यह भी जा रहा है कि ये वाली film बाहुबली जैसी movie का भी रिकॉर्ड तोड़ देगी, क्योंकि इस वाली film को दस भाषाओं में बनाया जा रहा है और वो भी टू और थ्री में बनाया जा रहा है। और साथ में ये भी बताया जा रहा है कि इस film के अंदर बॉबी देओल जो कि हमें नेगेटिव रोल में नज़र आएँगे, यानी कि ये दोनों एक दूसरे से भिड़ते हुए नज़र आएँगे। और इसके साथ इस film का टीजर और एक पोस्टर रिलीज़ किया गया है, जिसे देखकर ये लगता है कि ये वाली film काफ़ी खतरनाक लेवल की होने वाली है। और अगर इस film के बजट की बात करो तो इसका बजट 350 करोड़ होने वाला है और वो भी थ्री फॉर्मेट के साथ। और अगर रिलीज़ की बात करें तो इस वाली film को 2024 में रिलीज़ किया जा रहा है।
क्या बात है।
और दूसरे नंबर पर film आ रही है हमारी वॉर टू, जो ऋतिक रोशन की एक एक्शन film होने वाली है और जिसे डायरेक्ट करने वाले हैं सिद्धार्थ आनंद नहीं, आयान मुखर्जी, जिसने ब्रह्मास्त्र जैसी भारी film पहले भी बना चुके हैं। और मैं आपको बता दूँ कि ये film 2019 में आई वॉर का सीक्वल पार्ट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ऋतिक रोशन हमें फिर से एक बार बहुत ज़्यादा एक्शन के साथ मिलने वाले हैं। और मैं आपको बता दूँ कि इस बार भी ऋतिक रोशन के साथ कियारा आडवाणी हमें देखने को मिलने वाली है। और इस film के अंदर नेगेटिव रोल के अंदर हमें जूनियर एनटीआर देखने को मिलने वाले हैं। और साथ में हमें इसके अंदर टाइगर पठान और जेम का रोल भी दिखने वाला है, क्योंकि ये film स्पाई यूनिवर्स की होने वाली है, जिसके अंदर ऋतिक रोशन और जूनियर एनटीआर हमें एक दूसरे को भिड़ते हुए नज़र आएँगे। और ये वाली film इंडिया की काफ़ी खतरनाक film होने वाली है, क्योंकि एक तरफ़ बॉलीवुड के गॉड कहे जाने वाले ऋतिक रोशन और दूसरी तरफ़ साउथ के यूनिवर्स माने जाने वाले जूनियर एनटीआर, जो आपस में एक दूसरे भिड़ते हुए नज़र आएँगे। और मैं आपको बता दूँ कि इस film की जो शुरुआत की स्टोरी होने वाली है, वो टाइगर थ्री से होने वाली है, क्योंकि टाइगर थ्री में ऋतिक रोशन जो कि कैमे रोल में नज़र आएँगे। जी हाँ दोस्तों, वहीं से शुरुआत होने वाली है वॉर टू की स्टोरी की। और अगर इस film की शूटिंग की बात करूँ तो दो हज़ार तेईस में इसकी शूटिंग चालू हो जाएगी। और अगर मैं इस film के बजट की बात करूँ तो बजट होने वाला है इसका 400 करोड़ और इसको एक नहीं, दो नहीं, पाँच लैंग्वेज में रिलीज़ किया जाएगा। और इसकी अगर रिलीज़ की बात करूँ तो इसका रिलीज़ होगी 25 जनवरी 2025 को।
Is our best. इससे पहले वो कुछ और करे, किल हिम। कोई तो होगा जो कबीर तक पहुँच सके।
और तीसरे नंबर पर आती है हमारी film पुष्पा टू। और पुष्पा टू अल्लू अर्जुन की सबसे खतरनाक आने वाली film है। और इस film को डायरेक्ट कर रहे हैं शिव कुमार सैनी, जिसने इसका पहला पार्ट भी डायरेक्ट किया था। और मैं आपको बता दूँ कि इस बार पुष्पा भाव कुछ अलग रूप में नज़र आने वाले हैं। और साथ में हमें इस बार भी श्रीवल्ली देखने को मिलने वाली है। और मैं आपको बता दूँ कि शिव कुमार सर इस वाली film को काफ़ी बड़े लेवल पर बना रहे हैं, क्योंकि इस film को अब की बार इंडिया के साथ साथ बाहर के देशों में भी रिलीज़ किया जाएगा। क्योंकि आप लोग तो जानते ही हो कि इस film ने इंडिया के साथ साथ बाहर के देशों में भी तहलका मचाया था। इसी वजह से शिव कुमार सर इस वाली film को इतने बड़े लेवल की बना रहे हैं। और मैं आपको बता दूँ कि इस film में अब की बार रणवीर सिंह भी कैमे रोल में हमें देखने को नज़र आने वाले हैं। और मैं आपको साथ में बता दूँ कि इस film में जगपति बाबू और विजय सर हमें देखने को नज़र आने वाले हैं। और साथ में मैं आपको बता दूँ कि शिव कुमार सर इस film को तीन भागों में बनाने वाले हैं। और जो अभी हमें देखने को मिलेगा वो उसका दूसरा भाग मिलेगा। और साथ में इस film के अंदर हमें एक आइटम सॉन्ग भी देखने को नज़र आने वाला है, जिसके अंदर दिशा पटानी या फिर उर्वशी रौतेला हमें देखने को मिलने वाली है। और अगर film के बजट की बात करूँ तो इसका बजट 500 करोड़ होने वाला है और इस film को पाँच लैंग्वेज में रिलीज़ किया जाएगा। और अगर इसकी रिलीज़ की बात करूँ तो ये रिलीज़ होने वाली है 2024 में।
अब रोल पुष्पा का।
नंबर फोर पर है क्रिश फोर और ये film ऋतिक रोशन की एक आने वाली सुपर हिट एक्शन film होने वाली है। और इस film को डायरेक्ट करने वाले हैं ऋतिक रोशन के पापा यानी कि राकेश रोशन, जिसने क्रिश film की सारी फ्रेंचाइजी फ़िल्मों को बनाया था। जी हाँ दोस्तों, इस film के अंदर फिर से एक बार ऋतिक रोशन हमें क्रिश के रूप में नज़र आएँगे। साथ में प्रियंका चोपड़ा और अमिताभ बच्चन हमें री रोल में नज़र आएँगे। इसके साथ साथ राकेश रोशन अब की बार इस film के अंदर अपना खुद का री रोल बनाने वाला है, जिसका नाम होने वाला है क्रिश इनोवा। और इस film के अंदर हमें अब की बार विलेन के रूप में नवाज़ सिद्दीकी दिखने वाले हैं। और नवाज़ सिद्दीकी के साथ साथ हमें इस film के अंदर काल दोबारा देखने को मिलने वाला है। और साथ में इस film को देखने के लिए अभी पूरा इंडिया वेट कर रहा है, क्योंकि इस film के पहले ही तीनों भागों ने इंडियन सिनेमा में तहलका मचा के रख रखा है। और ये बात तो सच है कि ये वाली film काफ़ी बड़े लेवल की होने वाली है और इस film को वीएफएक्स थ्री के साथ साथ बनाया जाएगा। और अगर film के बजट की बात करूँ तो इस film का बजट 800 करोड़ का होने वाला है और ये वाली film भी पाँच लैंग्वेज में रिलीज़ की जाएगी। लेकिन दोस्तों, ये वाली film हम देख पाएँगे 2026 में। और पाँचवें नंबर पर आती है movie महाभारत। और महाभारत भारत सिनेमा की आने वाली एक मैथोलॉजी film होने वाली है, जिसे डायरेक्ट करने वाले हैं एस एस राजामौली। और राजामौली सर की डायरेक्शन कितनी बेहतरीन लेवल की होती है, ये तो आप सभी लोगों को पता ही है। और उसके साथ साथ राजामौली सर की ये ड्रीम प्रोजेक्ट movie होने वाली है। और साथ में मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस वाली movie का एक नहीं, दो नहीं, बल्कि दस पार्ट आने वाले हैं। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस वाली film के अंदर साउथ और बॉलीवुड के काफ़ी बड़े बड़े एक्टर हमें देखने को मिलने वाले हैं। और ये भी पता लगा है कि इस film के अंदर प्रभास हमें भीम के रूप में देखने को नज़र आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये भी पता लगा कि इस film के अंदर कृष्ण का रोल महेश बाबू या फिर आमिर खान करने वाले हैं। लेकिन अभी तक राजामौली सर की तरफ़ से कोई official अपडेट नहीं आया है। और अगर इस film की शूटिंग की बात करूँ तो इस वाली film की शूटिंग की 2025 में लास्ट में शुरू होने वाली है। film के अगर बजट की बात करी जाए तो इस वाली film का बजट हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का होने वाला है। और ये वाली film भी एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सात लैंग्वेज में यूज़ की जाएगी। और ये वाली film हम शायद 2026 या 2027 के अंदर देख पाएँगे। तो ये थी हमारी टॉप फाइव की फ़िल्में। I hope कि आपको ये वाली वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.